हेलो दोस्तों, तो आज हम करने वाले हैं electric steering के बारे में। देखिए, पहले मैंने हाइड्रोलिक स्टीयरिंग के ऊपर वीडियो बनाई हुई है, ऊपर लिंक दे रहा हूं, यहां पे आप क्लिक करके देख सकते हैं। ये power steering जो हम कहते हैं ना power steering, तो दो टाइप्स आ जाती है, हाइड्रोलिक और इलेक्ट्रिक। अभी हम समझने वाले electric steering के बारे में। इसे समझने से पहले हमें एक सिंपल सा मेथड की बेसिक समझना पड़ेगा कि स्टीयरिंग किस तरह से काम करता है। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो हमारे पास क्या होता है, रैक एंड पिनियन होता है। रैक एंड पिनियन है, ये हमारे पास देखिए पिनियन है, ये पिनियन है, ये स्टीयरिंग है, ये ऊपर जो हम मूव करते हैं स्टीयरिंग, तो स्टीयरिंग व्हील यहाँ पे होगा, ये मूव करेगा इसे। और यहाँ पे रैक है, जो रैक इस साइड मूव हो रहा है, कभी इस साइड कभी इस साइड, तो ये क्या करता है, व्हील्स को पुश करता है और उसको टर्न कर देता है जिस साइड हमने टर्न करना है। तो ये तो बेसिक सा है कि हमारे पास किस तरह से कोई स्टीयरिंग वर्क कैसे करता है, बेसिक। अब देखिए हमारे पास यहां पे भी ये इस एनिमेशन भी आपको क्लियर हो जाएगा स्टीयरिंग किस तरह से मूव करा रहा है। देखो इसमें दिक्कत क्या है, मैकेनिकल जो हमारे पास है इसमें दिक्कत यह है कि इसमें फोर्स बहुत ज्यादा चाहिए, धक्का लगाना पड़ता है, जोर लगाना पड़ता है, उसको मूव करने में जोर लगता है। अब पुरानी अगर गाड़ियां चलाई हैं अगर आपने, तो आपको पता होगा किस तरह से जोर लगता है। अगर मान लीजिए किसी चीज में आप मान लो आप किसी गाड़ी को धक्का दे रहे हो, पूरा धक्का लगा रहे हो, अगर आपका कोई फ्रेंड आके हेल्प कर दे आपकी, आपको अच्छा लगेगा कि नहीं लगेगा ना कि आपका फ्रेंड आके आपकी गाड़ी को साथ धक्का देने लग जाए तो आपको कितना आराम मिलेगा। इसी तरह हमने electric steering में आपको मदद दे दी। electric steering में आपको मदद कैसे दी कि स्टीयरिंग का जो जोर लग रहा है घुमाने में, उसके साथ आपके हेल्प के लिए एक मोटर लगा दी, मोटर लगा दी। और वो मोटर कहां लगा दी, दो मेथड है, पहले ये समझ लें। यहां पे क्या किया कि यहां पे मोटर लगी है, ये एनिमेशन इजी बनाने के लिए है, मोटर अलग अलग जगह पे अलग अलग तरीके से लगती है, ये एनिमेशन बहुत ही इजी वे से समझाने के लिए आपके लिए है। ओके, यहां पे मोटर लगा दी, ये है मोटर, और इस मोटर को मूव, ये रोटेट करेगी तो ये हेल्प करेगी हमारे स्टीयरिंग में, हमारे स्टीयरिंग में हेल्प करेगी कि हमने जो जोर लगाना था वो अब मोटर लगा रही है। पहले अगर हंड्रेड परसेंट हम जोर लगा रहे थे तो हमारे पास क्या था, हंड्रेड परसेंट जोर हमारा लग रहा था। अब जो है वो नाइंटी परसेंट जोर जो लग रहा है वो इसका लग रहा है, हमारा सिर्फ दस परसेंट लग रहा है। तभी तो आराम से पकड़ के ना ऐसे घुमा देते हैं हम, इधर हो जा इधर हो, एक उंगली से पकड़ के ऐसे घुमा देते हैं स्टीयरिंग को। तो आप क्या करते हो, इसको एक्टिवेट कर देते हो, एक्चुअली मोटर में मोटर को एक्टिवेट कर देते हो। आप जब रोटेट करते हो मोटर एक्टिवेट होती है, मोटर हेल्प करती है इस पिनियन को घुमाने में। पिनियन को घुमाने में जो जोर आपका लगा, अब मोटर लगा रही है, बस सिंपल सी बात, नॉर्मल। तो हमारे पास ये मूवमेंट, अब मोटर का एक बेनिफिट ये कि इसको चाहे इस डायरेक्शन में घुमाओ, चाहे क्लॉकवाइज चाहे एंटी क्लॉकवाइज, मोटर घूम सकती है। हमें तो करंट का डायरेक्शन रिवर्स करना होता है बस, ठीक है। इसमें भी आपको अच्छा दिख जाएगा और इसमें भी अच्छा दिख जाएगा कि किस तरह से देखो हमारी मोटर जो है वो हेल्प कर रही है, मोटर हेल्प कर रही है। अब काम कौन कर रहा है, मोटर। हम तो सिर्फ इसको दे बता रहे हैं कि इस साइड चल।
अब हमारे पास देखो आगे चलते हैं। अब मेरे पास कंपोनेंट जो जो होते हैं वो देखिए। एक्चुअली क्या है कि अलग अलग जगह पे मैंने आपको बताया मोटर लगती है, तो मोटर लगने की जगह यहां पे भी हो सकती है और यहां भी लगा सकते हो आप, रैक में भी लगा सकते हो मोटर, और आप इस स्टीयरिंग में भी लगा सकते हो, यहां पे भी मोटर लग सकती है। तो दो जगह है, इसलिए मैंने आपको पहले पहले बताया कि अलग अलग होगा, तो don't worry कि कैसा है कैसा नहीं है। अभी इसमें अगर देखें तो हमारे पास क्या होता है कि सबसे पहले यहाँ पे स्टीयरिंग एंगल का सेंसर होता है कि आप स्टीयरिंग मूव कर रहे हो, उस कितने एंगल पे मूव कर रहे हो उसके लिए सेंसर है। मतलब ये सारा काम जो है इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिकल इन्होंने संभाल लिया। मैकेनिकल वालों को टेंशन होती है कि काम कम हो रहा है, इसलिए थोड़ा बहुत काम कम हो रहा है क्योंकि इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स बीच में घुस गया। अब जो यहाँ पे है ये टॉर्क सेंसर है, टॉर्क को सेंस करेगा कितनी टॉर्क लगा रहे हो आप, कितना जोर लगा रहे हो, टॉर्क लगा रहे हो, जल्दी मूव कर रहे हो या कितना। और ये कोई ऐसा नहीं है कोई टाइम लगा देगा, फ्रैक्शंस ऑफ सेकंड्स में पता ही नहीं लगता कब इन्होंने एक minute point zero zero one second में आप इस इन्होंने सेंस कर लेना है, तो टाइम नहीं लगाते ये, ठीक है। तो आपका एंगल, आपकी टॉर्क, ये दोनों जो इनपुट है वो ई सी यू में जाती है। अब देखिए इलेक्ट्रॉनिक है, ये कंप्यूटर है, ये यूनिट, और ये ई सी यू जो होगा ये बताएगा भाई साहब ये किसके साथ कनेक्ट है, ये बैटरी के साथ कनेक्टेड है। और ये भाई साहब ऑर्डर देंगे इस मोटर को, मोटर को भाई चल, कितना चल कितना नहीं चल, वो सारा ई सी यू ने बताना है। उसके आगे हम रिडक्शन गियर लगा देते हैं क्योंकि भाई मोटर की स्पीड तो ज्यादा होती है ऑब्वियसली, मोटर की स्पीड कम कर लेंगे, हम रिडक्शन गियर लगा देते हैं और वो गियर जो इसको रोटेट करेंगे। बात समझ आई? सिंपल सी। हमारा यहां पे काम सारा कौन कर रहा है, इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स कर रहे हैं जो मोटर को आदेश दे रहे हैं, मोटर को आदेश दे रहे हैं कि मोटर चल, अब तेरा काम आ गया, ठीक है। बात समझ आ गई थोड़ी सी। अब देखिए हमारे पास यहां पे भी आगे चलते हैं, यहां पे भी आपको दिख जाएगा कि मोटर कहां पे लगी हुई है। ये देखो यहां पे मोटर लगी हुई है, तो मोटर की पोजीशन अलग अलग है, इसीलिए मैंने आपको बताया यहां पे मोटर लगी हुई है। अब यहां पे ये सेंसर्स वगैरह सारा कुछ कनेक्ट करने के बाद जब मोटर चलेगी, मोटर इसको घुमाएगी। यहाँ पे देखो गियर दिख रहे होंगे, आगे भी आपको दिखा दूंगा, और वो हेल्प करेगा आपको स्टीयरिंग को चलाने में। बताओ हमारा इंसान का हाल देखो, वैसे मजाक नहीं, कि स्टीयरिंग घुमाने में भी जोर लग रहा है, उसमें भी हम चाहते हैं भाई यहां भी जोर ना लगे, और फिर बाद में हमें एक्सरसाइज करने के लिए जिम जाना पड़ता है, वही वाली एक्सरसाइज करने के लिए जिम में ऐसे ऐसे करना पड़ता है। अब मतलब इजी करा ही है लाइफ, लेकिन इतनी भी इजी मत कर दो कि कोई काम करना ही नहीं मैंने, ठीक है। ये इजी कर रहा है, हेल्प कर रहा है, लेकिन ये कहीं ना कहीं फिर हमें सुस्त बना देता है। तो ये देखिए हमारे पास इस तरह से जब मोटर चलेगी, मोटर चलेगी तो ये गियर जो है आपस में कनेक्टेड होंगे और ये आगे स्टीयरिंग को घुमाएगा, स्टीयरिंग को घुमाएगा, इस तरह से मोटर इसको घुमा देगी।
उसकी डायरेक्शन हम, हमारे पे डिपेंड है, किस तरफ हम व्हील को घुमाएंगे, स्टीयरिंग व्हील किस तरफ घूमेगा उसी तरह से ये घूमेगा। बात समझ आ गई, मोटर की डायरेक्शन समझ आ गई होगी। अब हमारे पास कई जगह पे मैंने बोला कि रैक एंड पिनियन में भी यहाँ पे भी लगी होती है मोटर, यहाँ देखो यहाँ पे मोटर लगी है। और ये होता है कि ये मोस्टली हैवी व्हीकल्स में लगती है। ये कहाँ लगती है? हैवी व्हीकल्स में यहाँ पे लगती है, क्योंकि वहां पे जोर ज्यादा चाहिए तो स्टीयरिंग की बजाय यहाँ पे हम लगा देते हैं। अब आप सोचो कि सर मोटर तो इस तरह से रोटेट कर रही है और हमारा रैक एंड पिनियन ने इस तरफ रोटेट करना है, तो भाई don't worry, tension ना लो, इसके लिए अलग से वीडियो बनानी पड़ेगी कि इसका कनेक्शन किस तरह से है। वैसे इसका क्या है कि इसको मूव कराने के लिए, रैक एंड पिनियन को इस तरफ मूव कराने के लिए ना, इसके ऊपर क्या है, अंदर रैक रैक है हमारे पास, इस तरह से रैक है ना, तो रैक हमारा इस तरह से है और इसके ऊपर जब मोटर यहां पे चलेगी तो उसके अंदर हमारे पास सिस्टम है गियर्स का, जो मोटर रोटेट करेगी तो इसको इस तरफ पुश करेगी, इसको इस तरफ पुश करेगी। तो वो मोटर के साथ हमने मतलब मोटर के अंदर कनेक्शन इस तरह से कर दिए कि don't worry आपका रैक इस तरफ मूव होगा। तो मोटर हमारी यहां लगा दी, यहां लगा दी, कोई बात नहीं। मेन क्या है कि हमें फायदा मिलना चाहिए, फायदा मिलना चाहिए, असिस्ट करना है। अब मेन बात आ जाती है कि हमारे पास which is better power steering कौन सा है, ठीक है, मतलब हमारे पास हाइड्रोलिक वाला या इलेक्ट्रिक वाला, तो हम किसको अच्छा माने। तो आपको मैं ये बताऊं तो electric steering जो होता है वो ज्यादा बेटर माना जाता है हाइड्रोलिक वालों से। देखो हाइड्रोलिक वाले में प्रॉब्लम कहां कहां कैसी कैसी आती है वो मैं आपको बताता हूं। एक तो हाइड्रोलिक वाले में लीकेज की प्रॉब्लम है, लीकेज की प्रॉब्लम आ सकती है, लीकेज की प्रॉब्लम है, वहां फेलियर आ सकता है। दूसरा यहां पे प्रॉब्लम आती है कि ये मैंने आपको वीडियो में पहले भी समझाया था, हंड्रेड परसेंट हर टाइम चलता रहता है, हाइड्रोलिक वाला हर टाइम ये चलता ही रहेगा, मतलब ये बंद ही नहीं होता। इसकी पावर, और पावर मिलती कहां से? क्रैंकशाफ्ट से। इंजन की पावर को चुरा के ये चलता रहता है और चलता ही रहता है। आपने पांच घंटे गाड़ी चलानी थी, पांच घंटे चलेगा। तो भाई आपका चाहे पांच घंटे में आधा लीटर तेल ये खा जाए, मतलब आधे लीटर की ताकत ये खा जाए पांच घंटे में, दस घंटे में, भाई नुकसान है, कहीं ना कहीं नुकसान हो रहा है। और इलेक्ट्रिकल वाले में इलेक्ट्रिकल वाले में ये बेनिफिट है कि ये तब चलेगा जब हमें मूव करना है, जब हमें रोटेट करना है, रोटेट करना है, स्टीयरिंग को मूव करना है। तब तक ये भाई साहब आराम से सो रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं इसे, मोटर लगी हुई है, कोई बात लगी रहने दे, तू मत घुमा, तेरी स्ट्रेट स्ट्रेट रोड है, पांच सौ किलोमीटर तूने जाना, इधर उधर नहीं करना, मत कर, तेरी गाड़ी में मोटर तब तक हिलेगी भी नहीं। लेकिन जैसे ही आपने हल्का सा टॉर्क दिया, साथ ही साथ मोटर एक्टिवेट हो जाती है, मोटर आपको हेल्प कर देती है।
बात थोड़ी सी क्लियर हुई या नहीं? तो हमारे पास बेटर जो होता है वो इलेक्ट्रिकल माना जाता है। इलेक्ट्रिकल आजकल बहुत सारी कंपनीज जो हैं इसको ऑप्ट कर चुकी हैं, इलेक्ट्रिकल वाले सिस्टम में आ चुकी हैं। ओके, आपने ये थोड़ा सा बताना है, आपका देखते हैं नॉलेज कितनी है, कि कमेंट बॉक्स में ये बताना है कौन सी गाड़ी में इलेक्ट्रिकल स्टीयरिंग लगे हुए हैं, ठीक है, ये आपने कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। देखते हैं कितने स्टूडेंट्स को पता है। अब देखिए डिसएडवांटेज क्या है इसकी। हाँ, डिसएडवांटेज देखी जाए तो ये प्रॉब्लम यहां पे आई थी, पुअर फीडबैक। भाई इलेक्ट्रिकल है, इलेक्ट्रॉनिक है, फीडबैक देना इसको उसको इसको, कई बार तो अगर सिस्टम फेलियर हो तो वो केस ऐसा आ सकता है कि फीडबैक आई नहीं उधर से। सेंसर्स हैं, आपको पता है सेंसर्स कहीं भी कोई दिक्कत आ सकती है, हल्की सी करंट एक्स्ट्रा आ गया, करंट कम आया तो वहीं प्रॉब्लम आ सकती है, तो यहाँ पे प्रॉब्लम आ सकती है। एक ये है failure of E P S makes the steering wheel rock solid. भाई ये अगर फेल हो गया, अगर ये फेल हो गया, इसको घुमाना जान लग जाएगी आपकी, जान लग जाएगी। अगर ई पी एस फेल है, आपको घुमाने में, स्टीयरिंग को घुमाने में आपकी जान पूरी लग जाएगी, बुरा हाल कर देगा आपका। बात समझ आई थोड़ी सी? तो इलेक्ट्रिकल जो है वो बेटर है, अच्छा है, तभी तो इस इतना ज़्यादा यूज हो रहा है। और प्लस अगर आपकी कहीं ना कहीं एफिशिएंसी में मदद कर रहा है और इसमें स्टेबिलिटी में मदद कर रहा है, तो इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता। Okay, thank you so much. Next video में मिलेंगे, या और मेरी वीडियोस देखना चाहते हैं, यहाँ पे मैं ऐप का लिंक दे रहा हूँ, App Download कर सकते हैं आप। Thank you so much.